बहुत ज़्यादा चांस रहते हैं कि आप profitable बन सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है आपके profitable बनने में। गाइस, सबसे पहले उन लोगों से रिक्वेस्ट है जो जल्दबाजी में रहते हैं, अगर आपको जल्दी है तो आप इस वीडियो को ना देखें क्योंकि ये आपके काम की वीडियो फिर नहीं होगी। लेकिन अगर आपके अंदर पेशेंस है, धैर्य बनाकर रख सकते हैं, तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए कंप्लीट देखिए। क्यों? क्योंकि ये सेटअप बहुत ईजी है, Simple है, आसान है, बहुत Simple, इजी और आसान है। आप इस सेटअप से profitable बन सकते हैं अगर इसको आप अच्छे से कंप्लीट सीखते हैं। स्कैल्पिंग की strategy है, ठीक है। सबसे पहले आप समझ लीजिए scalping strategy है, बहुत Simple, बहुत इजी। अब 100% का क्या कंसेप्ट है पहले इसको समझ लीजिए, ठीक है। अगर आपके दिमाग में ये है कि आप 100 Trade करेंगे और 100 के 100 आपके Trade सही रहेंगे तो भी आप इस वीडियो को ना देखें। अगर आपके दिमाग में ये है कि आप 10 Trade करेंगे और 10 के 10 Trade आपके सही रहेंगे तो भी आप इस वीडियो को ना देखें। क्यों? अब ये फिर थंबनेल में आपने देख लिया होगा 100% लिखा हुआ, ठीक है। तो 100% मार्केट में कुछ नहीं होता है, लेकिन एक चीज़ समझिए, रुकिए ज़रा, Simple समझो। मान लो आप 10 Trade लेते हो, ठीक है, 10 Trade लिए और 10 में से आपके मान लीजिए, ठीक है, 10 में से आपके 7 Trade या 6 Trade मान लेते हैं, 6 या 7 Trade आपके सही हो जाते हैं, 3 Trade या 4 Trade आपके गलत हो जाते हैं, ठीक है। तो भी ओवरऑल आप अगर profit में निकल रहे हो, ठीक है, profit में निकल रहे हो, आपका profit बन रहा है फाइनल, ठीक है। मान लीजिए आपने 10 Trade किए, ठीक है, और 10 Trade में आपने 3 या 4 Trade मान लेते हैं, 4 Trade आपने एक एक रुपये का लॉस किया, ठीक है, 4 रुपये आपके लॉस हो गए। और 6 Trade में आपने हर एक Trade में 2 रुपये या 3 रुपये बनाए, तो मान लीजिए टोटल अगर आप 2 बनाते हैं तो 12 रुपये आप बनाते हैं, 3 रुपये बनाते हैं तो 18 रुपये आप बनाते हैं, ठीक है। तो 18 में से 4 घटा दोगे, ठीक है, तो आपके पास 14 रुपये का profit है। अगर 18 में से आप 12 घटा दोगे, सॉरी 12 में से अगर आप 4 रुपये घटा दोगे, 12 में से 4 घटा दोगे तो 8 रुपये का profit है, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर ये समझिए कि 8 रुपये का आपका profit बना या 18 रुपये का आपका profit बना, तो अगर आपका profit बन रहा है, ठीक है, अगर आप profitable बन रहे हैं तो इसकी एक्यूरेसी आप क्या कहेंगे, ये आप खुद सोचिए। It's totally depends on you, ये आप पर डिपेंड करता है। इसकी एक्यूरेसी आप 100% मानिए या 70% मानिए या 60% मानिए, जितनी एक्यूरेसी आप मानना चाहें, 60%, 70%, 90%, 100%, वो आप पर डिपेंड करता है। अगर आप इस लॉजिक से आए हैं ना, जो आपको Simple बताया कि 10 Trade ले रहे हैं, 10 के 10 सही जाएंगे, तो फिर आप इस वीडियो को मत देखिए। इस तरीके से अगर आप एक्यूरेसी निकालते हैं तो फिर ये strategy 100% वर्क नहीं करने वाली है, इस चीज़ को समझ लीजिए।
ध्यान से समझ लीजिए, 100% वर्क नहीं करती है, कोई स्ट्रेटजी नहीं करती है, ये भी नहीं करेगी। इसका यूज़ आप कर सकते हैं अगर अच्छे से सीख लेते हैं, सही से समझ लेते हैं और प्रॉपर रूल्स के साथ, Risk management के साथ चलेंगे। रूल्स अभी लिखेंगे अपन, ठीक है, कि कैसे मैनेज करना है, ठीक है, तो आप प्रॉफिटेबल बन सकते हैं। तो इस वीडियो को अब आप समझ लीजिए, ये है एक इंट्रो। अगर आप समझ चुके हैं तो फिर आप वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हैं। वीडियो ध्यान से समझते चलिए। देखो बिल्कुल Simple है, यहाँ पर आपको दो तरह की लाइंस दिख रही हैं। ये इंडिकेटर की लाइन है, ठीक है, अब इंडिकेटर की लाइन है ये, ठीक है। अब इसमें आपको क्या करना है, एक तो ब्लू कलर की लाइन है, ये आपको दिख रही है, एक ब्लैक कलर की लाइन है, ये आपको दिख रही है, ठीक है। ये लाइंस आप लगा लेंगे, कैसे आएंगी ये, ये फ्री में आपको मिल जाएंगी, ठीक है, फ्री में आपको मिलेंगी। यहाँ से इंडिकेटर रिमूव करते हैं, इंडिकेटर रिमूव कर दिया, इंडिकेटर के सेक्शन पर टच करेंगे। टच करने के बाद में यहाँ पर अपन क्या करेंगे, यहाँ लिखेंगे एस एम ए, तो हमारे सामने एक इंडिकेटर आता है मूविंग एवरेज Simple, इस पर क्लिक करेंगे, ये लग जाएगा। फिर से यहाँ पर लिखेंगे ई एम ए, तो इंडिकेटर आता है मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल, इसको लगा लेंगे, ठीक है। ये दो इंडिकेटर लग गए। अब अगर आप ध्यान से समझते चलिए, बिल्कुल ही बिगनर हैं, आपको बेसिक नहीं पता, कैंडल के बारे में नहीं पता, आप हैमर नहीं पहचानते, आप बुलिश एंगल्फिंग नहीं पहचानते, तो फिर आपके काम की वीडियो नहीं है। मतलब ऐसा मानकर चलिए कि आपको छः महीने साल भर हो गए हों कम से कम मार्केट में, तभी आप सेटअप का यूज़ कर पाएंगे। अब देखो क्या करना है, एस एम ए नाइन है, ठीक है, तो एस एम ए की सेटिंग पर हम टच करेंगे। टच करने के बाद यहाँ इनपुट पर टच करेंगे, थोड़ा ध्यान के साथ देखिए तो आप सीख जाओगे। यहाँ पर नाइन है जो लेंथ, इसको हम ट्वेंटी वन कर देंगे, बस इतना ही काम करना है, बहुत Simple. फिर स्टाइल पर टच करेंगे और यहाँ पर जो ब्लू कलर है इसको ब्लैक कर देते हैं। आप कलर कोई भी कर सकते हैं, थिकनेस थोड़ी सी बढ़ा लेंगे, विजिबल रहेगी लाइन, ठीक है, दिखाई देगी आराम से। तो इसके बाद इसको यहाँ से अनचेक कर देंगे, इसको भी अनचेक कर देंगे और यहाँ से इसको ओके कर सकते हैं। चलिए ये हो गया, बस अब इसको बंद कर दीजिए। अब दो इंडिकेटर हैं, एक हमारे सामने मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल का नाइन पीरियड का है जिसकी लेंथ नाइन है, और एक एस एम ए है जिसकी जो है ट्वेंटी वन है, ठीक है। चलिए अब देखो बिल्कुल Simple है। यहाँ पर इससे पिछली वीडियो में आपने ये वी वैप के साथ में ई एम ए का कॉम्बिनेशन अपन ने डिस्कस किया, उसमें भी ई एम ए का जो आपको नहीं बताया वो Simple है कि ई एम ए के नीचे ओपनिंग ऊपर क्लोजिंग होती है, तो उस तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। आप पिछली वीडियो देखोगे तो समझ जाओगे। फिलहाल इस वीडियो की चर्चा करते हैं। इस वीडियो में देखिए क्या होगा, मार्केट ओपन होगी, टाइम फ्रेम देख लो कौन सा यूज़ करना है। टाइम फ्रेम आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, जो बेहतर टाइम फ्रेम आपके सामने निकल कर आएगा। तीन मिनट का भी हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, जो कि आपको पता है कि अपन तीन मिनट का यूज़ करते हैं, आपने देखा ही होगा लगभग सभी वीडियो में। उसके बाद यहाँ पर देखो, यहाँ पर मार्केट ओपन होती है, मार्केट ओपन हो जाएगी, तुरंत नहीं घुसना है, इंतज़ार करना है, चाहे दिन भर में एक ट्रेड मिले चाहे एक भी ना मिले, चाहे दो मिले, चाहे तीन मिले, जब तक हमारा सेटअप नहीं बनेगा तब तक हम ट्रेड नहीं लेंगे, ठीक है। आपका अपना कोई सेटअप है, जब तक वो ना बने तब तक भी ट्रेड नहीं लेना चाहिए। तो कंप्लीट देखिए, चलिए, तो यहाँ पर क्या हुआ, मार्केट यहाँ पर ओपन हुई, ठीक है, यहाँ पर ओपन हुई, नीचे आई, अप साइड गई, ठीक, अप साइड जाने के बाद फिर से थोड़ा सा डाउन साइड आती है, फिर अप साइड जाती है। अब यहाँ पर देखो क्या होता है, इतना चली, ठीक, तो ये हाई ब्रेक हुआ यहाँ पर, ठीक है, और फिर से यहाँ पर मार्केट नीचे आती है। हमें क्या करना है, हमें इंतज़ार करना है। दो चीज़ें अपन को आइडेंटिफाई करनी है, एक तो ट्रेंड, ठीक है, मार्केट का ट्रेंड देख लेना है, ठीक है, ट्रेंड पता लग जाना चाहिए। वो कैसे पता लगेगा अभी आगे डिस्कस करेंगे, पहले कंसेप्ट समझ लीजिए, स्ट्रेटजी समझ लीजिए, फिर ट्रेंड के बारे में, क्योंकि ट्रेंड के अगेंस्ट हमें काम नहीं करना है, ट्रेंड के साथ चलना है। अगर अप ट्रेंड है तो हम अप साइड का ट्रेड देखेंगे, और अगर डाउन ट्रेंड है तो डाउन साइड का ट्रेड यानी पुट साइड का। चलिए अब देखो क्या करना है, अब हम इंतज़ार करेंगे किस चीज़ का, कि यहाँ पर ये जो नाइन ई एम ए की लाइन है इस पर कोई कैंडल टच ना करे। तो यहाँ पर कैंडल आप देख रहे हो टच नहीं हो रही, टच नहीं हो रही तो एक्टिवेट हो जाना है हमें, होशियार हो जाना है, सतर्क हो जाना है और इंतज़ार करना है कि कोई कैंडल इस पर आकर टच करे। कौन सी कैंडल? अभी आप कहोगे कि पहले इंतज़ार करना है टच ना करे, फिर इंतज़ार करना है टच करे, जी हाँ, ठीक है। तो यहाँ से इंतज़ार करना है कि इस पर कोई कैंडल रेड कलर की टच करे। अब रेड कलर की कैंडल टच करे, ठीक, उसके बाद क्या हो, उसके बाद हमें एक बुलिश कैंडल चाहिए जो इसकी अप साइड क्लोज कर जाए, ठीक है, बस सिंपल यही फंडा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो रेड कैंडल ये वाली आती है और यहाँ पर ये टच करती है, ठीक, यहाँ पर टच हो गई। उसके बाद हमें बुलिश कैंडल चाहिए, तो बुलिश कैंडल ये देख रहे हो, ये बुलिश है, लेकिन इसके ऊपर क्लोजिंग चाहिए। तो जूम करके थोड़ा सा ध्यान से देखिए और आप चीज़ों को समझ पाएंगे बेहतर तरीके से, ठीक है। देखो यहाँ तक अगर समझ आ रही है ना चीज़ें, चलो यहाँ पर आ गए। तो अब हम यहाँ पर आ गए। यहाँ पर आने के बाद में आप देखोगे एक कैंडल ये वाली है, ये कैंडल देख रहे हो, बुलिश कैंडल है। और एक आपके दिमाग में अगर ये आ रही है तो यहाँ पर ये देख लो, ये जब क्लोज करेगी, ध्यान से समझो, अभी कंप्लीट देखना, यहाँ पर ये ओपन हुई, अपन ने डिस्कस किया कि अपसाइड क्लोज करे, अपसाइड ये क्लोज हुई है, लेकिन आप देखोगे तो ये बेरिश कैंडल है, ये बुलिश कैंडल नहीं है, ठीक है। इसमें सेलर का दबाव है। इस पर हमने बहुत डिटेल में वीडियोस बना रखी हैं, आप चाहें तो उसको देख सकते हैं, इस वीडियो के लास्ट में आपको मिल जाएगी, ताकि आप इनका मतलब, ताकि आप ये जो विक बनती हैं इनका मतलब समझ पाएँ। सबसे बढ़िया इनडिसीजन कैंडल काम करती है। चलिए वो अलग हो जाएगा टॉपिक, फिलहाल समझते हैं। तो बुलिश कैंडल हमें एक तो यहाँ पर मिलती है, ठीक है, यहाँ पर अपन अलर्ट होंगे, ट्रेड ले सकते हैं। कैसे ट्रेड लेना है एक चीज़ का ध्यान रखिए, ट्रेड लेते हुए हम ये ब्लैक लाइन के अपसाइड रहने चाहिए, ठीक है, अपसाइड रहनी चाहिए कैंडल। तो ये अपसाइड क्लोज कर जाती है, इसको भी कंसीडर कर सकते हैं। और सबसे बेहतर कैंडल रहेगी हमारे लिए ये वाली, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, तो उसके बाद क्या करेंगे, इसका हाई मार्क कर लेंगे, ठीक है। और जैसे ही इसका हाई ब्रेक होगा अपन एंट्री बना लेंगे और इससे पिछली कैंडल का जो लो होगा वहाँ पर हम स्टॉप लॉस रख लेंगे, ठीक है। या फिर यहाँ पर देखो ये कैंडल, ठीक, जैसे ये कैंडल नीचे ओपन हुई, अपसाइड क्लोज कर गई, और क्लोज करने के बाद में जैसे ही इसका हाई ब्रेक होगा हम यहाँ पर एंट्री बना लेंगे और क्या करेंगे, वन is to to, ठीक है, वन is to to का टारगेट लेकर हम बाहर हो जाएंगे, स्कैल्पिंग हम करेंगे, ठीक है। तो अब देखते हैं क्या इसमें हमें वन is to to मिला, एक बार देख लेते हैं, उसके बाद में समझेंगे और भी चीज़ें। यहाँ पर देखो, यहाँ अगर हम एंट्री बनाते हैं, ठीक है, हाई ब्रेक होने पे, और यहाँ पर हम स्टॉप लॉस रख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे तो वन is to to हमें मिल जाता है। कहाँ पर मिलेगा, वन is to to हमें इसी कैंडल पर मिल जाएगा I think, हाँ इस पे मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही हमें वन is to to मिलेगा हम मार्केट से बाहर हो जाएंगे, एग्जिट हो जाएंगे, ठीक है। और अगर हम यहाँ पर एंट्री लेते हैं, ठीक है, और यहाँ स्टॉप लॉस रखते हैं तो भी हमें वन is to to मिल जाता है, ठीक है। बस आप ध्यान से समझिए, बड़े प्रॉफिट कैसे निकालने हैं वो भी आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले आप प्रैक्टिस कीजिए वन is to to की, ठीक है। उसके बाद ट्रेल करते हुए one is to four, five, six, seven अपन कर सकते हैं, वो बाद का बात, वो बाद की बात है। अगर इस पे आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहा, इस वीडियो पे आपने वन के लाइक कर दिया, ठीक है, तो फिर ट्रेलिंग और प्लस में इस सेटअप की प्रैक्टिस लाइव अपन मार्केट में करेंगे, लेकिन वन के लाइक आपसे चाहिए, तो वीडियो अभी लाइक कर दीजिए आप। यहाँ तक अगर आपने वीडियो देखी है तो लाइक कर दीजिए। चलिए ये आपने देख लिया। अब ऐसा नहीं है कि यही एक ट्रेड देख लिया अपन ने बस क्लोज कर देंगे, नहीं, ठीक है। अब अगर एंट्री मिस हो गई है, मान लीजिए नहीं ले पाए हैं, तो फिर बीच में कहीं भी एंट्री नहीं लेना, बीच में नहीं कूदना है, फिर इंतज़ार करना है कि दोबारा से प्राइस यहाँ पर आए। कहाँ पर आए कैंडल, इस ब्लू लाइन पर टच करे, ठीक है, ब्लू लाइन पर कोई रेड कैंडल टच करे, जैसे ये टच करती है, ठीक है। उसके बाद कोई हमें बुलिश कैंडल मिले जो कि अपसाइड क्लोज करे, तो ये वाली कैंडल देखो मिलती है और अपसाइड क्लोज कर जाती है। इसका हाई मार्क कर लेंगे इस कैंडल का, यहाँ पर हाई मार्क किया, जैसे इसका हाई ब्रेक होगा एंट्री ले लेंगे, और इससे पिछली कैंडल ये वाली है तो इसके लो पर यहाँ पर स्टॉप लॉस डाल लेंगे, ठीक है। स्टॉप लॉस हम एंट्री कैंडल के लो पर भी रख सकते हैं, लेकिन पिछली कैंडल पे ज़्यादा सेफ है। अगर बड़ा बन रहा है, ठीक है, एसएल ज़्यादा बड़ा बन रहा है, तो फिर एंट्री कैंडल के लो पर रख सकते हैं। यहाँ पर लॉन्ग पोजीशन लगाएंगे, जैसे ये जैसे आज की मार्केट का देख रहे हैं, ठीक है, अभी और भी देखेंगे।
दो ट्रेड हमारे सेटअप पर ये मिले हैं और देखते हैं कोई स्टॉप लॉस वाला ट्रेड मिल जाए वो भी देख लेते हैं। और यहाँ पर हम देखेंगे तो वन इस टू टू हमें यहाँ पर मिल जाता है, आराम से मिल जाता है। यहाँ पर देखो इसी रनिंग कैंडल में आपको वन इस टू टू मिल जाएगा। क्लियर कट समझ में आ रहा है, ध्यान से देखते चलिए। ये कॉल साइड का हम देख रहे हैं, अभी पुट साइड का भी देखेंगे, ठीक है, पुट साइड का भी देखेंगे। यहाँ पर देखो, देखना चाहें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर एंट्री हमने नहीं ली, ये मिस हो गई, ठीक है। यहाँ पर दोबारा टच हुई तो यहाँ पर हम देखेंगे यहाँ कोई ट्रेड नहीं मिला है, कोई बात नहीं, जब ट्रेड मिलेगा तभी करेंगे। एक चीज़ का ध्यान रखना, दिन भर में ज़्यादा ट्रेड नहीं करना। ये मार्केट कहाँ पर ओपन हुई है, यहाँ पर ओपन होती है नौ पंद्रह पे, ठीक है। यहाँ पर हमें कोई ट्रेड नहीं लेना और यहाँ पर देखिए ये क्रॉसओवर करती है तो यहाँ पर अपन एंट्री बना सकते हैं, ठीक है। ये क्रॉसओवर की एंट्री है, ये तो Simple है, आप समझ सकते हैं इसको। मान लीजिए ये एंट्री हम नहीं लिए, ठीक है, मिस हो गई, तो फिर हम इंतज़ार करेंगे कि रेड कैंडल टच करे। यहाँ पर रेड कैंडल टच हुई, ठीक, ये वाली ध्यान से देखो, ये वाली कैंडल टच करती है। उसके बाद हमें अपसाइड क्लोजिंग चाहिए बुलिश कैंडल के साथ में, ठीक है। तो ये कैंडल है जो क्लोज करती है, ठीक है। अब इसका हाई ब्रेक होने पे हम एंट्री बनाएंगे यहाँ पर और अपन यहाँ पर स्टॉप लॉस रख लेंगे, ठीक है। अब इसमें हमारा एसएल हिट हो रहा है। अब लोगों के दिमाग में आया, अरे ये तो बेकार strategy है, एसएल हिट हो रहा है, कोई ऐसी चलो दूसरी वीडियो देखते हैं जिसमें एसएल हिट ना होता हो, ठीक है। यहाँ से अगर वीडियो कट करके जाओगे तो कोई फ़ायदा नहीं है। फिर वो ऐसे लोग हैं जो सिर्फ वीडियो देखते हैं, उन्हें कोई मतलब नहीं होता प्रैक्टिस से, कोई मतलब नहीं है उन्हें लर्निंग से। इसीलिए शुरू में आपको आगाह कर दिया कि अगर आप इस उम्मीद में हैं कि एसएल हिट नहीं होता इस strategy पे, तो फिर आप इस वीडियो को मत देखिएगा, ठीक है। तो चलिए और समझते हैं। तो ये कॉल साइड का हमने देख लिया, ठीक है। चलिए और देख लेते हैं बैक डेट में। यहाँ पर देखो, यहाँ पर छूटा लेकिन यहाँ रेड कैंडल टच हुई और कोई बुलिश कैंडल नहीं मिली है, ठीक है। और देखते हैं, यहाँ पर देखिए, ये देखिए, यहाँ पर देखिए, यहाँ क्रॉसओवर होता है, यहाँ पर ये एंट्री मान लीजिए छूट गई, ठीक है। यहाँ पर देखो कैंडल टच नहीं कर रही है। अब जब यहाँ पर कैंडल टच नहीं कर रही तो इंतज़ार करेंगे। अब यहाँ पर रेड कैंडल, यहाँ पर देखो ये वाली, ठीक है, और एक ये वाली टच करती है। उसके बाद यहाँ पर बुलिश कैंडल बन जाती है ये वाली, और ये अपसाइड क्लोज कर जाती है। यहाँ पर हम एंट्री बनाएंगे इसके हाई ब्रेक होने पे, यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस रहेगा और यहाँ पर आप देख रहे हो अगर स्टॉप लॉस बड़ा बन रहा है तो हम यहाँ पर भी रख सकते हैं और यहाँ पर वन इस टू टू का टारगेट हमें मिल जाएगा, ठीक है। तो कॉल साइड का हमने देख लिया। अब क्या करेंगे, अब पुट साइड का देखेंगे। पुट साइड का ट्रेड भी देख लेते हैं, उसके बाद में हम समझेंगे इसके रूल्स, ठीक है। चलिए तो पुट साइड का भी ठीक इसके अपोजिट है, Simple है, ये ब्लैक लाइन के नीचे रहनी चाहिए मार्केट, ठीक है। और ध्यान से देखिए अब यहाँ पर और क्या होना चाहिए, ब्लैक लाइन के नीचे, और यहाँ पर जैसे ये ओपन हुई, ठीक, ये बाज़ार ओपन हुआ नौ पंद्रह पे, और यहाँ पर ओपन होने के बाद यहाँ से जैसे ये टच नहीं कर रही ब्लू कलर की लाइन, तो यहाँ पर कोई ग्रीन कैंडल इसको टच करे, ठीक, लाइक that ये वाली टच कर गई, थोड़ा सा अपसाइड होती और बेहतर रहता, तो ग्रीन कैंडल टच करे, उसके बाद हमें कोई बेरिश कैंडल मिल जाए, ठीक, और फिर इसका लो ब्रेक हो जाए। लो ब्रेक होने पे हम एंट्री ले लेंगे, वन इस टू टू का टारगेट लेंगे और यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा, ठीक है। चलिए ये पुट साइड का देख लिया, और देख लेते हैं पुट साइड में, ये ग्रीन कैंडल टच कर गई, उसके बाद हमें बेरिश कैंडल चाहिए तो नहीं मिली, कोई बात नहीं। और देख लेते हैं, यहाँ पर देख लो, ये देखिए यहाँ पर देखो, यहाँ मार्केट ओपन हुई, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर देख लो, यहाँ पर नहीं टच करती, तो अब हमें क्या चाहिए कि कोई ग्रीन कैंडल इसको टच करे, तो यहाँ पर कोई कैंडल नहीं टच कर रही, कोई बात नहीं, ठीक है। ये वाला ट्रेड हमने I think परसों नरसों एक वीडियो डाली थी, उसमें कैसे कैप्चर करना है ये बताया है, लेकिन फ़िलहाल अभी अपने सेटअप पर देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अपने सेटअप पर यहाँ पर देखो ये कैंडल टच करती है, ठीक, उसके बाद बेरिश कैंडल चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पर देखेंगे ये बेरिश कैंडल मिली, ये ग्रीन कैंडल ये टच करती है, ये बेरिश कैंडल मिली, इसका जैसे लो ब्रेक होगा, ठीक है, हम एंट्री बना लेंगे। और यहाँ पर आप देख रहे हो अपन को इसका लो ब्रेक होने पे ये टारगेट, ठीक है, यहाँ एंट्री, यहाँ पर स्टॉप लॉस। तो पुट साइड का भी देख लिया हमने और Call साइड का भी देख लिया, समझ लिया। अब कोई भी सेटअप है अगर उससे एक्यूरेसी निकालनी है, ठीक है, तो आपको Simple एक ही काम करना पड़ता है कि प्रैक्टिस करनी पड़ती है। तो कम से कम तीस ट्रेड पेपर ट्रेड कर लो वन लॉट से, उसके बाद आप एक्चुअल ट्रेड कर सकते हैं, वन लॉट से कर सकते हैं, ठीक है, अपने रिस्क के हिसाब से आप कीजिए, वन लॉट से प्रैक्टिस कीजिए, सीखिए पहले, ठीक है। और जब इंडिकेटर का बिहेवियर समझ में आ जाए, डेली trading जर्नल तैयार कीजिए, लिखिए। और बिना लिखे आप ट्रेडर नहीं बन पाओगे, बिना लिखे आप आठ परसेंट एक्यूरेसी भी नहीं निकाल पाओगे, अस्सी तो भूल ही जाओ। लेकिन हाँ, अगर आप ईमानदारी से मेहनत करते हो, थोड़ी सी प्राइस एक्शन की समझ रख के, ठीक है, थोड़ी सी प्राइस एक्शन पे प्रैक्टिस करते हो और ईमानदारी से मेहनत करते हो, डेली ट्रेड लिखते हो, तो फिर आप अस्सी नब्बे परसेंट एक्यूरेसी बहुत इजीली निकाल सकते हो। बहुत बहुत ज़्यादा चांस रहते हैं कि आप profitable बन सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है आपके profitable बनने में। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, जानकारी समझ आई होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई सवाल है, कोई सुझाव है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।